अगेज परिस्वाद दोन मिडा सुरू होतो है मतवाचा विशेया है सोशल मीडिया आनी आच्चा तरुन या विशेयावर आता परिस्वाद होतो है मी आच्चा प्रमुग वक्तेन ना व्यासपिटावर अमेंतरीत करतो पहले आहेद विरार्चे शेशी सोनोवने शेशी सोनोवने जी कृपे आपन वर्तियाव दूसरे आहेद हैदराबाचे खालीद मुला खालीद मुला जी आनी तिसरे आहेद आरंग बाचे नौशाद उस्मान नौशाद उस्मान जी प्रगती अल्पसंक्यांक महिला मंडल पन्वेल चा सदस्या नासीरा फारूक इंडी यहना में विनंती करतों कि तेननी स्टेज वर यावे आणि तेननी आमला सुचित के लिए लाहे कि त्या डॉक्तर फातीमा मुजावर चा थोर सहितिक कवेत्री आहेत यांचा त्या सत्का आनि सन्मान करूए चितात तरकुपिया तन्नी मंचा वर्यावे प्राध्यापक फातीमा मुजावर अक्राव्या अकील भारतिया मुस्लिम मराथी साय सम्मिलान चा अध्यक्षा यांचा सत्कार करताना न्यू प्रगती अल्पसंक्यांक महिला मंडल पन्वेल चा सदस्या नसीरा फारुक इंडी तन्चा सत्कार करेता हैत जोर्द अटालन ने आपन सरवानी तन्चा सत्कार करूए या या सत्राचे प्रमुक अधिती मनून रत्नागिरी चे अमजद बोरकर या नमी विचार मंचा वर आमंतरित करतो अमजद जी बोरकर करपे आपन वर्तिया आनि हा कारिक्रम लगे शुरू होईल तत्पुर्वी मी पाहुने चा परिज़े करूँ देतो शेशी सोनोने आहेत मक्चा 20 वर्षा पस्न सामाजीक सरववलित काम करता हैत सद्या बुले ट्रेन आनि एक्स्प्रेस वेचा विरुदाते अंदुलन करता हैत दुसरे आहेत है अधरा बच्चे खालीद मुल्ला एटीवी नियूजला ते वरिष्ट सहसंपादक आहेत आनि तिसरे आहेत नौशाद उस्मान वरिष्ट पत्रकारेत अवरंबादला स्थात तर्मी सुत्र संचलर जास्त वेड़न लगेता कारिक्रमाला सुरूवात करतो है आपले आच्च में नौशाद उस्मान ना मंद्रीत करतो नौशाद उस्मान जी सोचल मीडिया आनि आच्चा तरून या विशावरते बोलतील अओजो ब्लाह मिली श्युतान रजीम बिस्म लाह रुखान रखीम उद्ध कुंतुम खेर उमतिन उखरिजत लिनास तामरोने बिल्मारुविव उतन होना अना हुतन होना अनल मुन्कर वतूमेनोन बिल्लाह सुदक लाह लजीम मंचावर उपस्थित या परिसमादा चे प्रमोक तमाम आजरनी मंडड़ी वलिल्धरी मंड़ी माज़ा बंधुआनी भागिने नो असलाम अलेकुम सोशल मीडिया नी आत्ता तरून या विश्यावर बला थोड़ा वेड़ा पुर्विच बोलनेया साथी सांगेतलाए महनों फार जासतर तर तैरी के लिल नहीं है नाहीं तर कई आकड़ेवारी वगरे पन मी आनली आसती मला सवाटते की आकड़ेवारी यानी सगलते याचा याचा तनज आता नज दड़ोता मी लगेज माज आउकाती वरे तो सोशल मीडिया वरत खर मजे गूगल वर तुम्हाला या विशही अनेक खुब सारी आकड़े वरी मिलूशकते किता ची वैख्या का है सोशल मीडिया ची काई लोका मंदात कि असंघटीच पने वैक्तिक रित्या लोकांशी के लेला थेट समवाद मंजे सोशल मीडिया असे काई लोका मंदात काई मद्भेदी कि लाहत या संबंदात या ची काई उधार नायत फेस्बूक है फेस्बूक चे शंबर कोटी यूजर्स असलिया चे सांगित लदात मला अटत कि सर्वानी थोड़ा शांत रहा हाँ वेड थोड़ा माहित है कि ये सगड़ान काई लोका न भूका लागले अस्तिल पर तरहीत हे सहन करने थोड़ा साहित्ती काला भाग है और सर्वानी अप अपले जागया और बसाव कृपया वहांटसेप के पन्नास कोटी यूजर्स असलिया बदल बोल्ड जात पर अफिशल अक्ड़वारी नहीं है शुर्वात जीज हली थी 24 जानेवरी 2004 पासुन और कुट पासुन सोशल मीडिया ला फार जास्त उमड़ा मिला तैज आज आधी आसू शकता पर अधू फार जास् साला आला पहला सोशल मीडिया बनों ते निमित ठरला और कुट है इंस्टाग्राम आये लिंक डेन आये यूट्यूब देखेल सोशल मीडिया ता हाँ प्रकार मानना जातो मराठी ती अनेक सोशल साइट्स आहत है आने त्याचा वरी काम करना रे लोका आहत जैसा मिसल वहाक तो किला जात नहीं पर्लो माया बोलिया नहीं मिसल पाउ देखेल सोशल मीडिया ति हाँ प्रकारा है व्लोग्स, वर्टप्रेस डॉतकॉम हैं ब्लोग्स पॉटॉट्askॉम आहें ब्लोग्स डिकेल है सोशल मीडिया ता भाग असुषक तो याता ध्याला का सग्राव याता प्रभाव जो आहे तो कुंता आहे सर्वात मुठाक प्रभाव काय धाला है सोशल मीडिया न तर प्रकाशक आनि वितरक आनि मोंड मोठया उर्थ पत्रांचे संपाधक यांची मक्तिदारी संपोलिया जर तुमी माधा लेक थापू शकत नसाल तर मी तो माधा लेक सोश सोश शकतो आनि नंतर आमाला संपाधक आंछे फोण नेता कि तुमता तो लेख वातला अमितो रिप्रोडूस करावा का तुमी माधा सोशल मीडिया ने लिए आता सर्व सामने मानस जहाताद मोबाईल है आनि ते मोबाईल एक शस्त्र महनूं देखेलवा पर ले दाता है दूसरा जो प्रभाव पड़ला या सोचल मीडिया तै ते आता ट्यूनिशिया करांती बसंद शुरुआ धाली कि अनि त्यूनिशिया करांती नंतर मजे त्या वक्त बारा तेरा दियुसा धाले नहीं है मिवानने करतों एकवानल मुसलिमीन और अनेक अश्या संगटना है अश्या चाड़ वड़िया है तो अनेक वर्षा पसंट कारेरत होता पर उन तेला बूस्ट देना ते काम धाला ते एका महिल न केला अनि तहरी तो का मदे लाखोर लोग का जमा धाले अनि हुस्न मुबारक ला जाव लागला आनि अधुनिक मेडिया सा इफेक्ट बंजे चांगला की वाइट आसो परंतु मोधी सरकार हे इना मदे सोशल मीडिया सा फार मोठा वाटा है हे मनाला का हरकत ते टीवी वर दबाव टाक नाता इलेक्ट्रोनिक म पर गांचे समस्या कजी तुमी टीवी चैनल वर भगित नसाल परंतु पून्या सोड़ प्रकरन धाला अनि लोकानी चैलेंज केला हाइस्टाइग वा असुरू केला कि याचे वर डिबेट कराला पाई जे विशेश करून अनेक चैनल जे याचे बसन दूर रहात होते ते अनेक टीवी चैनल चे एडिटर्स याणी प्रोफेशनल कैमेरा दोआरे न करता डाइरेक्ट अपला मोबाईल दोआरे थेट लाइव देना प्रसा सुरू के लिए कि माधा कारेक्रमा तुमी बगावा अनि अशा प्रकारे अजे है टीवी यानी वुर्तपत्रा जे लोकान सब्सक्राइब करता है कि सोशल मीडिया और फंड्रेज और मना याचे एक दोना अनुवा वाले कि एक शेतकरी एका शेतकर रहनते टाकला कि माजे आशीशी परीश सित्या है तो लोकाने वाटला हां आत्मात्यादर कर नार नहींगा मनों यूएई वरून यूएई वरून दुबई वरून त्याचे आकाउंट मदी जाहेत 15-15,000 रुपे जाहेत लोकाने टाकले रहेत इतका मुठा है एक मी एक टाकला होता कि एक आमची भगीनी पून्याचे एक होस्पिटल मदे एडिमिट है अन्थिला पौनी 2 लाख रुपे लागना रहेत आनि त्याचे या सोशल मीडिया चे वापर सदूपयोग आपन करूशकतो नकारत मां गोश्टी देखी लाहेत में मानने करतो फेक न्यूज वायरल होता पर नंतु फेक न्यूज का फक्त सोशल मीडिया नुसार तो आहरल होता का टीवी चैनल ही करता ते तुमची का यह जेनियू ची फा वाइरल दाले होती है अने एक होता गोश्टी सोशल मीडिया तो इफेक्ट जासता है महनुन इतने और आरूफ होतो कि नाए नाए तो जो आहे नकारत मक आहे अशा प्रकारत वगरे परन्तु हाथ फेक जे न्यूज ता प्रकार है त्याला उत्तर महनुन जे आहे ते वाइ परनी बात मीका है हे देखिल हाइरल होता त्याचा सोबतात मुन त्याला घाबराय तो फार कारन नया समला वाटत हो इस सोशल मीडिया वापरना रंची छबी चांगली नसते मंजे प्रिंट मीडिया चा पत्रकाराला डिबेट साथी बोलोलो जात इलेक्त्रों क्मीडिया पत्रकारा भार सम्माद दिला तो पर नो सोशल मेडिया जो इपत्रकारा है जो इस आपर दर सदूपयोग दर केला तर तो शब्द मुजाहिद थरूशक तो शब्द मुजाहिद मुज़े का है कि शाब्दिक योद्धा तो मुझाहिद हाँ शब्द वापरला की लोकंचेब होया तानल अजाता जिहाद मुझाहिद परणू तो योधरोद्धा के आशा अच्छा मिडिया नि आज चा तरून तरूनां साटी काई डूस और डूस मी था एक सजेशन मौनुं सांगू इच्छी तो तो फत्वा नस न आर बरागा नादर काई दाडी वाले खाद मानसार न जर लेकराला जरी सांगी तल ए धाव जावन नो को बरोगा लेकरान धावनास मौल्व अर्था है तादा निरूपन मारा ठित्मन निरूपन इंटर्प्रेटेशन बाकी कईद आदेश होदेश नसतो तो है ना पर नो कही शब्दांचे आपन भाशांतर केली नाई महनुं गड़बर धाली मिते नंतर एनारो कि मुद्दामुन काफिर ता भाशांतर धाले नाई आए मुद्दाउन हाला अला भाशांतर धाले नाई तैजा मुड़े अनेक गड़ समत पसर रहे लेए सोशल मीडिया और ते भान असाल है पाजिए डूज मदे मज़े काए करायाइच शरवात पहली गोश्ट रहा कि तुम ता उद्देश ठरवा तुम्ही सोशल मीडिया और कशासाडी हाब तुम ता उद्देश ठरवा का है अनि त्या उद्देश नुसार तुम्चा प्राइोरिटीज तुम्चा प्राथमिकता ठरले जातीर गैजा बाटीर नले मुझा थे उद्देश ठरवा साना है मैंनत जो कहीं तुम ता उद्देश आए ते पहले फिक्स धाला पाएजे अनि त्यानुसार ते प्राथिमिक ता ते प्राइरिटीज थे घेला पाएजे मला आसे वाटते कि मुस्लिम मराड़ी साहित चे सम्मेला ना है कि मुस्लिम कल्यान करी समूदा आहाथ जो लोक कल्यान साथी तयार के लागिला है मुस्लिम समादा थे उद्देश लोक कल्यान लोक कल्यान है कुरान सांग तो कोना थे भाशन तर तुम्हे वाता खेर उम्मत ता अर्त का है कल्यान करी समूदा आहाथ तुम्हीं कल्यान करी सम्बोदी है या यह लोगान के काल लैनेशा साथी मुसल्मांता अलाह न तैयर कि लाकुरान संक्त है वह नो कल्यान करी हरी जा काई गोस्टा सील टे सोशल मीडिया वर वाइरल करना हां एका मुस्लिम तरूना था उद agency पाइजे दूसरी गोष्टा है कि रेफरेंस पेजेस तयार करा पेजेस रेफरेंस पेजेस कि काई संदर बुदर पाइजे असिल तर लोकाना ते मिड़ोता आले पाइजे जसा है कि आधकाल इसलाम अनि मुस्लिमा विशी जे गईर समत पस्वरों ले दाता है त्याला उत्तर योग्य उत्तर देना करिता फार कमी लोका है एक खाधात मुझाहित शेक अस्तो जो सड़े तोड़ नावत है हाईश्टैक तालो तो आले ना इते उसमानाबाद चे एक ख जो जे उत्तर अनि शौट भाश्य मदे कमीद कमी शब्दा मदे ते देव शक्तिल अशा लोकांजी गरता है कि जे ब्लॉक तायर करतील मराडी भाश्य मदे कि तांची उत्तर देली दायर तलाक ताया है अजन काई गोश्ट आयर अनि इस खरा इसलाम साधर करनारे मराडी अन्लाइन असनारे यूकांजी फार मोठी गरता है और अनि या वितिरिक थोड़ा हलका फुलका देखिल सोचल मीडिया टाकत रहा है एका अमेरिकन एक आला होता संजय आउटे यान ना तो भेट लानी तानी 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 तुम्ही लोकों कि ना ऐसा फार चलवड अनि हैं अन्ति विचार वैचारीक वगरे असल तुम्हा वाल वर्दी से आमी देखिल मांसा हो में समुधरा मदे पोहत असना पूर्ण कपड़े नेसुन पोहत असना जया है तो फोटो टाक लाए होता काई लोग आने तानी तुम्ही कशे का है वहा है तुम्ही आमी पोहत ही आसता हुआ है तर मुझा सकता है हलका फुलका देखिल टाकना आऊशका है अनि दूसरी गोश्ट मंझे कि सोशल मीडिया ता सरवात मुठा नुकसान मंझे कि नात रिलेशन्स खराब धाले लिया है अनिका चीजी लगन तुट ले लिया है फक्त सोशल मीडिया वरोन तरहे नात टुट देऊं लिए नका प्रश्ट महम्माद सव्ले लावलाण स्लम्म याननी कायामत कदी याची कही लक्षन संगित ले तै लक्षना पाइकी करीब के लोग दूर हो जाएंगे जवर्ड से लोको दूर होती अनि दूर्ट लोको दाउल होती तो सोशल मीडिया है ज़र भ महाप्रलय कि जर्वड़ाइनाति संकेथ असलिए होता काम अने यह उता काम यह जची आए आनेक इज भी आ मधे तर हें लाव ले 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 आसा भागा है , वैल जयामर जयामर वैल ले ले अक्याह झाइडे सालते हैं तुम्हें तीदा खुर्ची और वसंदर तीदा मोबाइल वर चिपक लेला साल तरते योग ये नहीं हे देखिल असलों गुरूप संबेलाना देखिल गया एक अधे गुरूप असता मी दों तीन संबेलाना आटें के लेला है आमी सोता एक गुरूप सालों तो धर्म मराठी म करता नहीं ती गोष्ट सांगनेता की हिम्मत है सोशल मीडिया करता सता मनूं मला नहीं वाटत कि अभासी जग है ये खर आनि खर खुर आसा वास्तवादी जग है मनूं पर तो मांसा मांसाला भेटली भाहिजे अला सवाटते की गुरूप संबेलाना देखिल वाला वजे श गारपीट मना भाशांतर अलाला पुनर संचे विवा रिस्तोरिंग देखिल संचे वेवाव मना चला जिहाद ला संगर्श मना तांगर्श मना और काफिर मुझे नास्टिक नाकरना रा तो मुस्लिम कुटूम बाते जन्मूशक तो नास्टिक पैगंबर वासी है शब्दा आवाइड करा लोग बुद्ध वासी पैगंबर वासी नावाता कुंधाई शब्द असा अस्तित वात नहीं है दिवंगत वगरवाब हूर हुरां विशयी बहातर हुरां विशयी सरवाद जास्त मराधी मदे इसलाम विशयी जिया है ते आप प्रचार केला जातो कुराना त् अनि शिल्वान आस्तिल कहीं तरी पिच्चर में ते पर अगरे लाव लेली याने अशी अफसरा रंभा उर्वशी तीलो तमा रेवती है ये ये पिच्चर आइस केले ले तशा कई आशा प्रकार जा उत्तान वेश भूशा केले लेले हूर नस्तात त्या शिल्वान महिला अशा प्रकार जाए अशा प्रकार जाए ब्रह्मन कि वाँ अशा अशा काई एकाज कम्यूनुटी तो ना ओगे उन कुर्पाय ठीका करू ना का मला साथ ते उगीत काईद्यां वादी एसे मुश्रिफ जाए ते आले होते तैंजा पुस्तकात तैनी ब्रह्मन शब्द अशा प्रकार जाए तो शब्दा में कौईन देली केल कराला हुए रिलेवनसी था थोड़ी तुम्ही विचार करा रिलेवनसी मजे एकादी गोश्ट आली 15 अगस्ट आला तर तुम्ही मुस्लिम जे साथ तन्तर सहीनिक आए तैंची तुम्ही पोस्ट आका तुम्ही ज़र करेंड़ी ख्राइड नाथ ज़र्ण ततर चाहला रिलेवनसी था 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 रीडर्स तुम्हाला भेट्नार रहें ताहला विवर्स था था बेट्नार ने काई क्रेट देखिल करा रख्त कॉपी पेस्ट करो ने का तर काई वीडियोस क्रेट करता है तो आप ते ही एक बगा अ नियुकर महत्वध आजे जासे इता महसीन खान भशलील असलेला सेमिनार में पेपर प्रेजनेशन लाइए होते जासे फोटो पाया जासे जासे एक मधारी मेहराच आपनीक फोटो हाँ आसा तुम्हाराम्दा स्वाथ भगितलासा शिवाजी महाराच आजे आथलै आमके ला तो मैं जमात इब्राहीम खान यांती फोटो काड़ून मला पाठोले मी ताथ प्रेजेंटेशन साधर केला मुंबई विद्धा पिटात अनि ते मी मराथी टीवी चैनल न थे दोन विड़ा रिले केला है सांगा जेता पर मंजे का है कि सोशल मीडिया ना तैनी वाट सापर प पहलू लगा काही संघवादी लोकानी 15,000 रुपए महिने पगार देऊंदे आये ते ट्रोलर्स ठेल ले ट्रोलर्स ट्रोलर्स ट्रोल रहा शब्द कुठों आला ते विगडिया है कुंता दीरी पिक्चर होता हुता हुता है तो यहां ते राक्षे साधी चम्चे अस्ता ज जाइब आसरे कर से का है है मझे आसे बिन फाल दू जा प्रशन तुम्हाला विचारत बसतील छोटा छोटा गोश्टी जे संदर्ब तुम्हाला हुडकाला लाउतील तैंचा नादी लाउन लागू नका आनि मी जे चर्चा संपुष्टा दानतो कशी आनतो कि ठीक है खर ख खोटा कयामत चाहिए दिवशी माई तो थोना रहा है बेटू ता मना हश्र चाहिए दिवशी अल्ला हफीज गड़बाय अशा प्रकार तुम्ही ताला टाला कुराना संग तो कि जर अधने लोक तुम्हाला जर वाद घाला लाले तो सांगा कालू सलामा मझे सलाम करना जी परवान की कोना ला या है या आयती वर्म देखिल माई तो थे हैं कि तुम्हे विरोधक देखिला तुम्हे सलाम करूँ शक्ता सकालो सलामा महना और या चाह बीमारा देखिला लाग लेला सोशल मीडिया निरोलोजिस्ट कर जाव लाग लाग ले आनेक लोकान तर गया मुलानी पन सिकूर कराला बाजे फैमिली चे फोटो ठाकताना थोड़ी काल जी गया ताता रुपयोग हो शक्तो तेड़ निर्मान होई आसका ही लिहून का परन्तु विद्रोही लिहा यास आमी साखर टागू किती टागाजी असेल आमी पानी टागू किती टागाजी असे कि इसलाम और मुस्लिम और बहुजन और दलीतां चा अबुरू और तपून बस लेला गिधाड़ा नो आता तुम्चा प्रत्येक शाब्दिक वाराला परताउन लाना अरे शब्द मुजाहिदी तयार धालेला है जदा कला धन्यवाद नौशाद भाई आपन दोंतिन मुद तुम्ही बरेज तरून आयत की वेल खूप वाय गला हुतात आपन सर्वजन बगता है दुरावा वाडलेला है तर माला असवाडता की सतकार्या साधिया साओ आपर केला पाजे आपन एक धामिंडा साधिया विशेया पसुन थोड़ सा हटतो है जाने आपले तरून ने ची लगुना कहाइदी अब्धूल वाहिज शेक हे सभागराथ उपस्तित ए मितना व्यसपिट अवर अमंत्रित करतो है ते मंचा वर अमंत्रित करतो धामिंट साधिया आपले शीबोल तील अब्धूल वाहिज शेक तत्पूर्वी डॉक्टर शेख इकबाल मिन्याना मी विननती करतो तेनी अब्दूल वाहिज शेख आंचे सतकार करावा एके शेख सर अब्दूल वाहिज शेख आपलेशी धामिंडे समवा सातील कुरुपया आपने यावा लाहमदू नसलिय अला रसूल करीम अमा बाद फाउज बिल्लाहिम श्रेटान ररजीम बिस्मिल्ला रुख्मान रुख्मान रुख्म स्टेज पर बेटेए वे मौजजस हजरात और सामईन एकराम अस्सलाम अलेकुम और आदाब ये बड़ी खुशी की बात है कि इस साहित समेलन में मुझे कुछ देर बोलने का मौका मिला मैं मुन्तजमीन का शुक्रियादा करता हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फराम किया देख जिन्दा से परे रंगे चमन जोशे बहार देख जिन्दा से परे रंगे चमन जोशे बहार रक्स करना है तो फिर पाउं की जंजीर न देख मजरू सुल्तान पूरी ने ये शेर बहुत पहले कहा था और जब 2006 में हम लोगों को अरिस्ट किया गया एक बंबलास्ट केस में वेस्टन रिल्वे के फर्स क्लास कमपार्टमेंट में साथ बंबलास्ट हुए थे और उस बंबलास्ट में मुझे और बारा कैदियों को बंबई ATS ने गिरफ़तार किया और नौ साल हमें जेल में रखा गया आपके सामने आने का और कुछ बाते रखने का जो में सबब बना है वो है एक किताब जो मैंने जेल में लिखी जिसका नाम है बेगुना कैदी बहुत से मुझसनिफीन लेखक यहां पर मौझूद है और आप जानते हैं कि किसी भी किताब को लिखने के लिए दो चीज बहुत जरूरी होती है एक तो यह कि उसके पास ख्यालात होना चाहिए और दूसरी चीज यह कि उसको आजादी मैसर होनी चाहिए जब खुली फिजा मिलती है आजाद मौसम उसको मिलता है उसका जहन खुलता है और कोई किताब जो है वजूद में आती है लेकिन जिस माहौल में मैंने ये किताब लिखी उसमें ये दोनों भी चीजे मफगूत रही ना खुली फिजा मिली ना सोचने का मौका मिला आप क्या समझते हैं जो जेल में लोग कैद रहते हैं सिर्फ वो जिस्मानी तोर पर कैद रहते हैं उनके सोचने समझने की सलाहियतों पर भी पाबंदी आयत कर दी जाती है। उनकी हरका तो सकनात पर भी पाबंदी आयत कर दी जाती है। एक चार बाई चार के छोटे से रूम में 24 घंटे उनको कैद रहना है। ना वो पुलिस की इजाज़त के बगर उठ सकते हैं, ना बैठ सकते हैं, ना जेल के अंदर चहल कदमी कर सकते हैं। तो हमको कभी कभी ऐसा महसूस होता था कि हमारे जिसम के साथ साथ हमारे जहनों को भी कैद कर दिया गए। और ऐसे वक्त में किसी किताब को लिखना बड़ा मुश्किल काम होता है। अथरोड जेल की सुप्रिटेंडेंडन स्वाथी साथे, जो आजकल महारास्टा की डियाईजी बनी हुई है, उसने इस किताब के पन्ने को लेकर के भाड़ दिया जला दी। और पूरी कोशिश की गई कि ये किताब कभी भी जो है मनजरे आम पर ना सके, लिखी ना जा सके। लेकिन मैंने हिम्मत नहीं आरी और उस माहौल में भी कि जब आदमी सोचने समझने की सलायत से महरूम हो जाता है, मैंने इस किताब को लिखने का बेड़ा उठाया, इस किताब को लिखने के दो मकसद थी। एक, तो किस तरह से ATS ने बंबलास्ट केसिस के अंदर मुस्लिम नौजवानों को पढ़ेल के तपके को फसाया है, कोट को गुमरह किया, जूटे, सुबूत और शवाहत पेश करके इनको सजाय दी है, इस पूरे ATS के शडियंत्र को, साजिश को बेनकाब करना। और दूसरी वज़ा जो ही किताब लिखने की बनी है, वो ये किस तरह से इस केस के अंदर जो बारा कैदी है मेरे अलावा, जिन में से पांच को फांसी लगी है और साथ को उमर कैद, किस तरह वो लोग बेगुना है और किस तरह से उनको रिहा कराया जाए, किस तरह इस होकर के, और ये किताब अर्दू और हिंदी में अवेलिबल है, और जब से मैं बाहर आया हूँ जेल के, मुलक के हर शहर में, हर गाओं में, हर करिये में जाकर के, इस किताब को ले करके हम प्रोग्राम कर रहे हैं, और हमारा मक्सब ये है कि इस किताब के जरीये से हम हिंदूस्तान में पुलिस के जो बेजा अख्यारात बड़ाद दिये गए है ये मुल्क जो सोशियो डैमकretenिक नैशनलिस्ट मुल्क था जिसे आहिस्ता आहिस्ता पुलिस स्टेट बना दिया गया है इसको जो है एक्सपोज किया जाए आपने सुना है टाडा पोटा मोका यूपा जी जितने भी सारे गवानीन है ये काले कानून बनाए ही इसलिए गए है कि पुलिस के हाथों को मजबूत से मजबूत तर किया जाए और ये इन्ही गवानीन का नतीजा है कि पुलिस जो है एक बिलकुल आजाद होकर के जो दिल में आता है वो करती है जिसे आता है गिरफतार करती है जब चाहती है किसको भी जो है सजाए दिलाती है और हमारी अदालते पुलिस के इस घिनाओने खेल के अंदर जो है जिसे कहेंगे कि आँखों में पट्टी बांद करके इनका शिकार हो जाती है तो इस पूरे गिनाओने खेल को आप लोगों के सामने इस किताब के जरी रखा गया है मैं स्कूल का एक टीचर हूँ और एक मामूली इनसान हूँ ना मैं लेखक हूँ ना मैं अदीब हूँ ना मैं शायर हूँ ना मुसविर हूँ लेकिन हालात ने मुझे इस किताब को लिखने पर मजबूर किया और मैंने इस किताब लिखी कलीम अजीम सहाब जो मराठी लोगों के दर्मियान मशूर है इस किताब का मराठी में तर्जमा कर रहे है और बहुत उमीद है कि बहुत जल्दी किताब आप लोगे सामने मराठी में भी आ जाएगी आज इस मौके पर बहुत कम वक्त में मुझे बोलने का मौका मिला दो बाते मैं आपके सामने, इंतहाई एहम बाते मैं आपके सामने करके जा रहा हूँ एक चीज, इस बात को समझ लीजिए कि पुलिस केसिस के अंदर बे गुनाओं को सजाय कैसे हो जाती हम और आप यह समझते हैं कि बेगुना है तो उसको सजा कैसे हुई अदालते हैं तो अन्धी नहीं होती अगर उसको सजा हुई है तो डाल में कुछ काला होगा तो मैं आपको बताओ डाल में कुछ भी काला नहीं होता और बाज अकात होता ऐसा कि सीरे से डाली नहीं होती लेकिन अदालतों में पूरी डाल की हांडी पेशकी कर दी जाती है और उस हांडी को देख करके अदालते अपने फैसले सुनाती है पुलिस के बेजा अख्तियारात के नतीजे में हुआ ये है किसी भी मासूम को फांसी के फंदे पर पहुचाना पुलिस के उल्टे हाथ का खेल है किसी को भी और मैं ये बात बार बार कहता हूँ हर मंच से कहता हूँ हर स्टेज से कहता हूँ कि एक दिन अगर मुझे पुलिस का चार्ज दे दिया जाए एक दिन अगर मुझे पुलिस का चार्ज दे दिया जाए तो नरेंदर मोधी को ब्लास्ट के केस में अरेस्ट करके फांसी लगवा दू नरेंदर मोधी की बीवी को विटनेस के तौर पे अदालत में पेश कर दू और उसकी बीवी ये गवाई दे कि हाँ साब इसने बंबलाश किया है मेरे सामने बंब रखा है ये पुलिस के बेजा अख्तियारात का नतीजा है ये टाडा पोटा और मोका कानून के काले करतूतों का नतीजा है कि किसी को भी और ऐसे मुश्रिफ साफ महारास्टिक एकस आई जी जिन्होंने हूग किल्ड करकरे किताब लिखी उनकी ये मशूर बात है कि पुलिस के अख्तियारात इसकदर बड़े है कि पुलिस चाहे तो आज के सीम के घर से आरडे एक्स बरामत कर दे ये हो रहा है आपके मुलक में ये हो रहा है पुलिस के बेज़ा एक्तियारात के नतीजे में तो सामईन एक्राम जो बारा लोग मेरे साथ कैद थे मैं जानता हूँ कि वो मुझसे ज्यादा बेगुना है लेकिन आज महारास्ट्रा की जेलों के अंदर वो बंद है सजाए लग चुकी है फासिया उनको सजा दे दी जा चुकी है हाई कोट के अंदर अपील है मैं इस मौके पर एक अपील आप लोग के सामने करके जाना चाहरा हूँ कि इस किताब के जरीए से जो बाते मैंने आप लोग तक पहुँचाई है और आप बहुत ही पड़े लिखे और लिखने वाले लोग है आप जो है इस केस के अपर और जूटे मुकदमे के अपर जितना कुछ लिख सकते है जरूर लिखे और साथ ही साथ जो हम इस केस को लीगल केस से निकाल करके सोशो लीगल केस बना रहे है और हर शहर में हर करिये के अंदर लेटर पेटिशन साइन करवा करके हाई कोट के अंदर सब्मिट कराने का जो हमारा प्रोग्राम है इसमें हमारी आप लोग हल्प कीजे, मदद कीजे आप लोग भी उस लेटर पेटिशन का हिस्सा बनिये और इन बेगुनाओं को ये एक केस है जो सिर्फ तमसील के तौर पर मिसाल के तौर पर मैंने आपको सामने रखा है ऐसे बहुत से केसे से जिसके अंदर जूटे मकदमात दायर करके पुलिस ने जिनको सजाए दिये जर्मिन बिकरी बंबलास्ट केस है अक्षरदा मंदिर बंबलास्ट केस है मालेगाओं 2006 का बंबलास्ट केस है बहुत कुछ साबित हो चुका है अरे 2006 मालेगाओं बंबलास्ट केस कबरस्तान केस तो इस सिलसले की अजीम तरीन कड़ी है जिसमें साबित हो गया है कि ATS या पुलिस जोटे मुकदमे में मुसल्मानों को फसाती है सब के सब रिहा हो गया लेकिन ये भारत है कि उस investigation टीम के सारे के सारे अफसरान बशमूल के पिरगवनशी आज भी दंदनाते हैं ना सिर्फ फिर रहे है बलके प्रमोशन के मजे चकर है ये सिर्फ हिंदुस्तान में हो रहा है तो इस पूरे मनजर नामे को इस पूरी साजिश को समझने की जरूत है आप लोगों ने मुझे बूलने का और सुनने का मौका दिया इसके लिए मैं शुक्रियादा करता हूँ एक शेर जो फैज अमत फैज का मशूर शेर है जो हमारी इस तहरीक का और इस बातिल निजाम का इस बातिल हुकमरानों का और ये जो बेजा कुवत हासिल की वे पुलिस हुकमरा है उनके लिए ये शेर है कि कफस है बस में तुम्हारे कफस है बस में तुम्हारे बस में नहीं गुल्शन में निखारे गुल के निखार का मौसम असलाम अलेक। पाई यह बहुताँ जनाना करत नहीं आली तुम्हारे गडेकादी वाटसप आला फेस्बूक आला फोरोड केला अने हैजा मौल अने गोस्टी आशा समुर आलेलेले की तुमी नुद्धोर्श अस्ताना सुधा एकादे गोस्टी ताडेकलेलेला अनी नुक्सान सोचाव मस्कार मित्रान नो बहीनिन नो भगीनिन नो सहित्य पत्रकारिता कि वा माध्यम आता जलापन मन तो पत्रकारिती चाहे पुड़ोजाओं यहन्चा दर्म्यांचा नाता आहे ते जुन नाता आहे त्या कर्टा समटल जात कि आचा वृत्त पत्र यह उद्याज़ सहित्य बंत कदा चित्याज अनुशंगान सर्व सधरन पने प्रत्यकत सहित्य सम्मेला नान मद्य पत्रकारिती विशिय मन जिए आज चे दुष्टिन माध्यमांचे विशे काईन काई तरी चर्चा परी चर्चा वगरे ही ठेवली जाते हैं। मी मज़े सवभग्य मानतों की मला याठी काणी सोशल साइट्स अने आज सा तरून या विशेवर्ती काई चर्चा करने चे संधी मिलते। कुरान मत्यास महंचला के लिए कि अलम नजाल लकुम आइने वलिसानों वशफतें वहदेना कुम नजदें। इश्वर्त संबोधन करतो है। मानवाला कि है मानवा मी तुम्हला दोन डोड़े दिलेत। एक जीव दिली और दोन होट दिलेत। और पुढ़हस संगनेताला कि हे देवन त्याचा संपूर्ण स्वातेंत्र है इश्वर्तन मानवाला प्रदान केला। या शक्तिनचा कि मा या शस्त्रांचा उपयोग कसा करावा कुणी कुठ करावा। या वर्ती बंधन कुणी ही कुठ ही लादलिल नहीं। मला सवांत बाटता कि मानवी संवेदना तेच्या शक्ति प्रगल्भता और त्याच प्रमान मत स्वातेंत्र वगरेंचा संदरभा मदे चर्चा करताना कुरांचा हे एक छोटा से वाक्य और एक गोश्टी अपलेला संगुन जाता। ते वर्ती जास्तन बोलता मुख्य मुद्ध्या वर्ती लगेद जायला पाईजे वेड़ फार जालेला है आपन सगले किम महुना आजचे युवा सोशल साइट मनजे काई यचे शी परिचित आहो तच तरी ही सर्वसदर्ण एक पात्स वर्ष किमां दहा वर्ष पुर्वी ते वेड़ेची जर परिस्तिती अपन लक्षा तानली तर अपली ओड़क ही कशी आसाची तर अपला नाओ घाओ वगेरे अपला पत्ता वगेरे ते नंतर ईमेल ही ओड़क बनली लोग विचारू लगले कि तुम्चा इमेल काई वेक्ती ची ओड़क ही हड़ू हड़ू मोबाइल कड़े सरकू लगली कि मोबाइल द्वारे ओड़क होईल लगली अन्य आता शी परिस्तितिया है कि एक दूसरे अन्न भेटता नलोका से सांगता आता आयमें यूटूबर आयमें ट्विटर रटी मंजे यूटूब वर्ती सक्रिय असनारा ट्विटर वर्ती हजारों कि मा लाखो फॉलोवर्स असनारा वेक्ती तेची ओड़क जनू तया सोशल साइट्स चाद वारे बनली जाते या वर उन सर्वसधन पने अपलाना कलपना है ते कि किती मोठा प्रभाव या सोशल साइट्स नी अपले वेक्तिक जिवनावर्ती कि वा सामाजिक जिवनावर्ती सुध्धा टाक लेला है एका स्टड़ी चा सर्वे चा अनुसार जना आपन सोशल नेटवर्किंग साइट्स मंतो उर्दू मदे इकड़ची जिवर्तपत्रा है तेलों का तैचा से अठी समाजी राबते की साइट असा शब्द वापर करता तर ती शंभरा चा वर आहे त्यातली सर्वसधरन एक सद्धन आवा आने का ना महिती नस तील पनेक साधरन चार साहा इतकी नावा सगले ना महिती साहेत जी महिती नाही एक तशप्रकार्ची नावा का या तर स्नैपचैट, वीचैट, क्यू जोन, तंबलर, स्काइप, लाइन, वाइबर, इंस्टाग्राम, ट्विटर आनी पने महिती आसनारी नावा है तरह अपन कल्पना करूशक तो कि जागतिक पातली वर्ती फेस्बुक ही सोशल साइट सरवाजास्त लोक प्रिया आए और प्रभावी देखिला है तेचे वाप वापनारे है एक अरब एकुण 60 करोड इतकी लोकांची संख्या है दीड करोड दीड अरब चा वर्ती विचार करा एक त्रित्याउंश लोक संख्या जगातली ही फेस्बुक वर्ती एक्टिवास्त थे और फेस्बुक या कंपनी न अतीशे लोक प्रिया है वाट्सेप यहला सुदा खरेदे के ले और या वाट्सेप वापनारेंची संख्या सर्वा सध एक अरब या दोन्नींची शक्ती तुम्ही पाहिली तर तुम्हाला कलपना ये इल मजे किती मोठ्या प्रमाना मधे नेटवर्किंग जालेला है लोकांचा एक दूसरेंची जोडने ते लोका जोडले गेले आते या अनेक उधारन तेचा वापर कि मां गईर वापर कसा हो तो नौशाद भहनी तेची दिलेला है तेमल माज़काम थोड़ सा हलका जालेला है पन काई प्रसिद्ध घटना आशा घडलेला है कि ती आपले मनावर्ती कोरले गेलेला है कि मां अपले पत्रकारियत ते में अपले समाज जीवना मत देते उधारना सारके उधारना दाखल तेंची तासा उल्लेक करने ते तो है है प्रत्यकापी की प्रत्यक जे वेब साइट साहे सोशल साइट साहे ते चतले एखाद एखाद उधारन गेवन आपन पड़ुजा हुए अगदी परवा शुक्रवारी वाट्सेप बंद पड़ला फक्त अर्धा तास ताही ठीकाने एक तास वगरे तेची दखल कशी गहने ताली ते फक्त तेवलेला तुम्ही सगले कारेक्रामा मधे असाल कदाची सगली वर्त्त पत्र बगीतली नस्तील है तेलंगा ना टूले नावा से दैननी का है तेना फ वाट्स कॉलम ची वाट्मी दिली ब्रीफ आउटेज हैज वाट्सेप यॉजर्स इने टीजी में कल्पना करा एक सोशल साइट सर्वस अधरन पड़े अर्धयात अर्धयाता सा करीता बंद पड़ते कि वा डिस्टर्बस तेचा मधे तो लोको वापुरू शकत नाई येच तेही इंग्रजी वरत्त पत्रा मदे आणि तेही फ्रेंट पेज वरती आणि इटक्या चांगलियाने मोठ्या पत्दी दिन तेजी नोंद गिने देथे दुसरत आज़ा उधरां त्याज दिवशी चा अमेरिकेचा राष्ट्रपती डोनल्ड ट्रम्प यांचा ट्विटर आकाउंट फक्त अक्रा मिनिटां चाथी बंद करना ताला त्याला ही कारन अगधी वयक्ति का शप्रकर घृत त्या ट्विटर कंपनी मदे काम करना रा एक वेक्ती तो रिटायर होता कि मत तचा कंपनी में शेवर्ट दीवस होता और काई तरी तेचा मनाताल ने थोड़े वेड़ा करता तो बंद केला अकाउंट अनि सगले जग बर तर अशा हाजो काई गोंधल माजला मना कि वान की काही मना तर यह प्रकार चा प्रभाव यह सोशल साइट्स नी अपने जीवना वर्ती टाक लेला है विद्रह नो यह चांझ मधे अनेग गोश्टी या जम्मेच आहे तो आने अने गोश्टी या अपली अला कि अपन मझे यहन सब्सक्राइड मला एक उद्धारन नहमी कि लखशाते तकी तोजह शे जमेना तुझषविना करमेना अजाई प्रत्यकाला अध्यमान ची अणि या संदरवा मदे सोशल साइट ची काहिछ तरी तक्रार अश्ते अपन तक्रार करी तक्रार करी तो च्विट तरी देखील आपन तेंचा वापर शोड़त नहीं कि वह तेंचा सानिद्य आपले पशन सुटत नहीं। तसच सत्यधारांच आणे आपले समाजाचा है। जो परिंत सत्ता प्राप्तकराईचे असते, तो परिंत राजकीय नेते, याज साइट चा, याज माध्यमांचा वापर करतात, तेला शिडी मनुन वापरतात, एकदा खुर्ची वरती बसले, कि मा तेंचाच वरती निर्बंद लागने साड़े प्रहतन करतास्तात। अगदी ताज उदाहरन गेला अठवले चा, राजस्थान सरकार्चा आए, तेननी बिल अनलो, कि कुणी ही माध्यमां मधे, सरकारी बाबुन चा विरुद्ध, कि वाज यां चा विरुद्ध, काही ही लिहता कामाने, आता अर्था थे बिलेने आधीच, पोलिस अटक कराईचे, धाल टाकाईचे, वगारे वगारे प्रकार चालू होतेच, अपन तरी देखिल, तेला आता काईदेशीर पने, निर्बंद गालने साड़े प्रहतन होता है, ते किती धोका दाहे काईद, यहला आ सांगली मदेच धार्मिक भावना भड़का लिया मनुन एका योकाला पोलिस अटक के लिए, तेचा आधी, मजे जुन एक्जांपल जरी असला तरी कि बार साइब ठाकरे यहांची प्रेती आतरा होती, ते वलेला काईटरी ट्रैफिक जाम अगरे जाला, और कोकन ची एक लोक रस्ता जाम करती, लोक अनतरास होतो बगएरे, और मुंबई ची एक दूसरी मुलगी, तेची महितरी इनकी मा क्लास्मेट बगएरे, तेन तेला फक्त लाइक केला, तर पोलिस अटक केली होती, ते वलेला किती प्रचंद गदारो उडालेला होता, आपनेला कदाची त आठवा तासेल, आता या गोश्टी या सोशल साइट चे जमाने आताच होता, तासे नवे पूर्वी सुदा घळाएचा, अपलेच महाराष्ट्रा चे मुख्यमंत्री मनोहर जोशी होते, ते वलेला एक मुठी अफवा उडाली होती, कि गणपती यहा दूद पैल लागला ते मुर्ती चा दूद पिनया चा ते प्रक्रियेला वगरे, पाहवा मुण सोता मुख्यमंत्री ते ठीकानी जाताथ, और ती अफवा कुठले पातिली वरती पोचते, ते ते अफवा चा प्रभाव किती होतो, यह आपन या गोश्टी वरन सम्झू शक्तो, एक गमती चे गोश्ट फक्त उल्लेक करतो मी, यास्त चर्चला वेल नहीं, की मितरा नो, खरमन जे इन्फर्मेश्ट टेक्नोलजी, यह चे नावा खली काईतरी, साइबर लॉज वगरे, जुजबी, प्रकार चे आहे देशा मधे, पन्ड, फ्रीडम ओफ एक्स्प्रेशन, अनि मीडिया अनि माध्यम, कि मा सोशल साइट्स, यह चे वरती कुठलाई प्रकारचा काईदा आपले देशा मधे, हस्तितवत नहीं यह खरमन जे, आच्या घडिला, जर सरकार न ठरौल, की यह चे वरती काईतरी, यह चे वरती काईतरी नियतरान अनल पाईजे, कुठले प्रकारचा, तर आएपीसी चे धारांचा तेचा वरती करता यह चे वरती काईतरी, उदारन अनल धर्मिक भावला दुखावले यह अपमान केल, कुठाला दुखावला वगरे यह प्रकारचा, जुज भी अशा प्रकारचा काईदा आएद, अपन आएटी अनि सोशल मीड यह अवगरे यह अचे साथी कुठले प्रकारचा नियंतरानाचा काईदा ची यह अदेशा मदे अस्तित वात नहीं है, अनि माजा एका मित्रान याच विशेयाला धरून उस्मानिया इन्वर्सिटी मधून पी एजडी सा थेसिस लेहला, तेहना तेचा मदे अनेक प्रकार सुछलेला थे ज्याएक है काइदे सुछलेला याएक तुकंट्रोल करने से अनि एक भुश्चिः चिंपती हा रहक पत्भाषा को hai अपन चंद्रावर्ती गेलो कि वाँ जाता होत वगएरे सग्रजरी खरासलो तरी दिखिल जया गोष्टी करायला पाहिजेत त्या अपन आने आपले शासन आने आपले समाज कारान करत नहीं आहे या गोष्टी करामला सग्रेंच लक्ष वेधुन गयाईचा है अधा या सग्रे सोशल साइट चे जमेचे बजु काया है थोड़ क्या या चावर्ती लक्षर गेऊ आपन अनि पकड़े लापले ला उदारनारत परवाद चीच बात मी की यूटूब यानी यूटूब किड्स या ना वने एक एप अन लेला है अनि तेचा मधे मुलां चे निर्मंद थेऊन तेचा वापर शिक्षणा साथी अनि इतर सदूपयोग तेचा कसा करता है इल्याचा संदर बाद बंद एक एप डेवलप के लेला है तेन अंतर अनेक जे एप साहे तानि सोशल साइट साहे तेचा सग्रेंची विशिष्ट प्रकार ची आशी एक तेची उपयोग तो दारना तर ट्वीटर आहे तो ट्वीटर चा उपयोग हा बातमें साथी जासते करून करने अते तो ताजया बातमें था बढ़तो पमिलता त वाट्सेप चा उपयोग कंटेंट शेरिंग साथी ज accordance आते तो फेस्बूक चा सोशल गैधरिंग नेट्वर्किंग साथी हद्वीटर चा उपयोग तो यूट्यूप चा वापर महती गेने साथी सर्च करने साथी तर हो तो अनेक लोकान ना कल्पना नाई है कि मोनेटाइजेशन अन्किवां पैसा कमाउने साथी YouTube सा वापर करने आत एतो या गोश्टी कड़ा अपलाला लक्षे दिलो पाईजे अने प्रकार उधानारता एक शंबर वर्च पार के लिली एक रधा आहे अपने दक्षिन भारता मदेच तीचा मुलान नी ती काई तीरी किचन मदे शिजवत ह हो थी अनि तेला शूट के लो मोबाईल वर उनाने ती यूटूबर ती टाकलो और लाखों चा संखेन ती पसंत के लगेलो अनि तया नंतर तया महेले चे अनेक वीडियोज यूटूबर ती टाकने अता ले तो बजी इतकी लोगप्रियता मेलते अन ती जितकी तेला हिट् जर आपन ते तिक अनि रिजिस्टर के लेतार तर यहां गोश्टी तेचा उधाने तो खान अकेडमी नावा ची एक संस्ता है तेक पाकिस्तानी नागरी का है पड़ अमेरिके में धेस्ताई कून तेनी शिक्षनाला फ्री करने सथी अनि एक प्रकार चे वीडियोज वीडि डिजिटल मीडिया यांचा दी खिल वापर करने आते तो और तो पॉजिटिवली तेचा वापर करता है तो चेंज.org या नावाची जी एक वेबसाइट है तेचा दोरे आपन अने एक प्रकार चा सामाजीक नागरीक अने इतर मुद्यान वरती सर्वेक्षन करने किमा सरका या नावाची जी रेडियो जोकी होती तेया महिले न एक गान सुन्दर पने गाईला ने ते मक्त यूटूबर ते टाकलाने ताले केते हिट्स मला आले और शगले देश पर किम बहुन जाक्तिक पातरी वरती तैसा कसा प्रभाव जाला या शगले गोश्टी आपले आपले बुद्धी चाहे आपले दिस्ट तो नेहमी सुताला कस एक्टिव ठेवाव एनर्जेटिक ठेवाव किम आते चे मोबिलीटी कशी आसा वी या संदरबाद ही देखिल फार जागरुक दिस्टो तरी सुदा में आसा बंतो कि सारे जहां का जाइजा अपने जहां से बेखबर हजार कि मा लाख इतके फaza की फॉलोर्स ट्विटर वर अस्तील यूटव वरती यस्तिल गूगल प्लस वरती यस्तिल फेस्बूक वरती यस्तिल पने अपल आफया या ō यानकशा वापर कशा प्रकारे करता तानि ते कस वाइट पद्धती उधारन घरता समाझा में विशाका पत्नम मदे एका योका न भर दिवसा फुटपात वरती एका महिले वरती रेप केला और ती तो एता जाता इत लोकाने एका रिक्षा वाले न तो रिक्षा मदे बसून सब्सूद शूट केला अश्चेरी जी गोष्टा साया है कि तेने वाचा वने ऐसा त्या महिले ला वाचा वने जाकिमा त्यां योका थांबोने ऐसा कुठला ही प्रहत्न केला नहीं जे विचार करा कि हे जे शस्त्रा है तैसा आपन वापर कसा करतो है कुरान ने संगीत लगी तुम्हाला डो कान नहीं है समझने ची गरज आए तैस प्रहामने ऐसा वापर योग्या प्रमाने करने तो है उदानार था एका देला मदती ची गरज आए खादा आजारी आहे कैंसर जाला है खर्चे जासता है तर आशा प्रकार चे शूट करतो हो तो वीडियो पिक्चर्स वगरे घे तो प्रत्यक सोशल साइट ची प्रोफाइल वेगड़िया है अपन लिंक डिन मधे जर जातो है त्या ठीकाने एक्टिवली रहतो है प्रोफाइल अपलटे होतो है तर त्या ठीकाने नोकरे मिलने चे शक्केता जासतो होते ट्विटर वरती जर का चांगले गोश्टी टाकतो है अजकर आज कंपनिया है तर आपलया या सोशल साइट चा प्रोफाइल वरते आधारी प्रोफाइल चा आधारा वरती नोकरे देता थैब काड़ताता चुदा काई घटना नहीं आएकि कंपनी चा एविरुदात लिहला किमा असामाजिक लिहला ये लिगयर याए तर तर अपले अपन निसर्गाशी कशा जोड़ावा समाझाशी कशा जास्ति जास्त ठेवावा श्रद्धा भक्ति कि मेडिटेशन यंचा साथी वेल कशा काड़ावा या गोश्टिन ची ही अपला करने ची गरजा है अपन जे काही टाक्तो है ते सेव होता है ते कुठतरी सर्वर मे आपन कदी ही ते डिलीट करू शकत नहीं या सख्या अनेक तांत्रिक गोश्टी अपलिया योकानना माहित नहीं है अच्छा घडीला तुम्हें एकादा इमेल अकाउंट ओगढ़ला फेस्बूक अकाउंट ओगढ़ला तुम्हें जरी तुम्हें सवता डिलीट के लेला असल तरी जे का ही हिस्ट्री आहे ती सग्वी हिस्ट्री रेकॉर्डेड असते एकाजा सर्वर मदे आणि ती आपन कशी थे होतो तो ते ठीकानी काई कंटेंट असते पॉजिटी असते निगेटिव असते ते किसी कदी ही कुठा ही धोकादाइक ठरू शकत तयाचा गईरवाप ताहा फेस्बुक वर्ती अपला स्टेटस ओन थेऊने उधानार तो एकाद्या महिलेला एकाद्या मुलीला उट तरी दोर्या वर्ती जायचा अनि तीना ओन करून थेऊला अनि आसना सांगितला कि टुमारो इल भी हियर नेक्स्ट इल भी हियर अमी आज इथा उद्यात असा जो एक सोभाव बनननेला है तिया अधारावति असामाजिक तत्व ही स्टॉकिंद करता था ट्रोलिंग करता अनि तैचा अधारावति वर्ती जोगर्ति प्रोच्छान एल औहला उनेक प्रकार चामिनी ढूले ear प्रिकार्इं चीजिन करता मूले अनेक प्रकार युच्छ करने अपने प्रबोधन करनेशा है अशाम लावाटत आपने अपने गोश्टीचा वापर करूं आपन समाज मदे प्रबोधन नाची अन्खिन नवी चलगर शूरू करू अपन संदी दिली या ठेकने मला बोलनेशाधे तया बदल फार बार आभारी है धन्यवाद दन्यवाद खालेजी, खुब महतवाचे मुद्दे माणले तापन की थोड़ा वड़ासाथी शुटा वाटसप बन जाला की पेपला तेची दखल गयावी लागती तेपन पानेकला मझे आर्दा ताज जारी बन जालतर मझे आच्या जुवनात वाटसप फेस्बूक युवा सोशल मीडिया न किती जीवनाचा भाग वैपलेला है याची बरिच आपन मायती दिलित एक दोन मीटा तापन सतकार कारें गिवेएत मी लियाकत सराना विननती करतो तेनी बर्ती आवो अनुवा राजन आपलेहेतो उपसी तेनी मंचा वर्यावो इनुशालम सरीत उपसी तेनी अनुवा राजन आपलेहें सतकार करावा लियाकत सरानी शेशी सोनोन आपलेहें सतकार करावा अनि नंतर उर्लेले तीगांचे सतकार उनुशालम सरस करतील खालेद मुला जी अपी आपी करी सबके एंतर नुशालम सरस उसमान आपलेहें सतकार करावा वाहित शेख प्रप्राइब प्रप्राइब प्रप्राइब। प्रप्राइब प्रप्राइब। यनांतर सशी सोनोने अपने विचार मानतील सशी सोनोने। आदर निया विचार मन्च आणिया अक्राव्या मुस्ली मराठी साहित्य समेले नाला उपसित असलेले सर्व साहितिक रसिक हो। विशायला सुर्वात करने चादी मी एक गोश्ट सांगू इच्छे तो। मगा अशी बेगुना कैदी आशी जी थमाननी जाली। साहित्य कांच दोन प्रकार समाजा मदे कायम असतात। एक नासी फढ़काएन सारका असतात। जे गाडी थ बसतात और गाडी चागिटेन फांटन ला जानारया मोर्चा चाग निरिख्षन करत। त्या चेव व्रणन तेग अदंबररें मदे व्यक्त करतात। अन दुसरे साहित्य का सतात। जे त्या मॉर्चा मदे आसतात। मॉर्चा मदे गोषना देतासतात। पोलिसान cortar लाठै खातासतात। आणि फक्रा लेतासतात। तहिं आपुदा आन्वभौु साथे। तुमची जी 2 गुणा कईदी आय। ही का डंवरी आमची आंभव साथेंचा परंपरेतली आये आनी आशा परंपरेतच पाइक we गीले 91990 पाचन मुसली म्राथी साहीतrak चल जालेली आये अन तआ मुले मुसली म्राथी साहीताचावएला जे 25 वर्षप पुरुण होतायत त्या बद्दल ही, कम्रेड विलास्वनोनेस्तिल, डॉक्टर शेक मिननेस्तिल, आनी सर्वत, एके शेक पासुन सर्वत जेवडे या प्रवासामदे लागून रहेलेला हैत, काई थकले, काई नवेजोले, या सर्व शक्तिनना, मी पहले विनमर अभिवादन करतो, आने आपन अपले विश्या वर्योया, आता माजा पूर्व दोन वक्तेन नी सोशल मेडियाचा स्वरूपाला घ्योन, ताचा व्याप्ति लाग्योन, आने ताचा बरे वाइट परिणामन ना घ्योन, आती शे तप्षिलवार माणनी के लिए, मी ताचा रिपिटेशन मदे जात नहें काई गोश्टी साध्यास रड़ेत, पहलें दा छापिल पुस्तक आले, ते 15 वश्यतक, 1724 चास पास, छापिल पुस्तक आले नंतर, माहिती चा ओगा मदे प्रचंड मोठाव बदल घडला, ताचा अधी माहिती ची देवान घ्योन होत नहोती का, होत नहोती ना, आपले मोखिक परंपरेला, आंत्या माहिती चा देवान घ्योन होती ला, स्थल काड़ाय चा मर्यादा निश्चित येत होती, तेला वेल जात होता, पन जो चापिल पुस्तक आले लागली, छापा यंत्राने, ती एक क्रांती घडु मांडली, आनी माहिती चा ओग, हा सर्वधूर पसरणेचा एक आउकाष निर्मान केला, आज आपन एक विस्यावा शतका ता होत, माझा हातातला स्मार्टफोन, माझा हातात नेमका कदी आला, येची तारिक माला संकते हैतने, मी सोशल मेडिया वरती, माझे सोशल मेडिया चाली प्रोफाइल, क्योभा बनुली, हे माला, ती सोशल मीडिया ची वेबसेट सांगते पन मला आठवत ना ही आणि त्याच्या शिवय माजा जिवाता गुद्मर रहला लगले मी रावशकत ने मजे आपन इत्तर कुठलाई विशावरती चर्चा करता ना शंबर, गिडशे, पाच्छे, साच्छे, हजार, बाराशे वर्षान चा मागे जातो आणि जनुका इत्या काला मदे आपन आहोत आशा पद्धत ने आशा अवीर भावत आपन सहस पने बोलतो पन स्मार्टफोर नावाची गोष्ट सोशल मीडिया नावाची गोष्ट आली इम की कदी, तीचा आपन वापर कराला लागलो कदी, मुझे एककुनिश्य आईशी, बैंशी चा धर्मयान जे आईब्म ने PC बनोला, परसनल कॉम्पुटर, आणि त्या नंतर तुम्ही घरा घराद PC आला नंतर, नेट, इंटरनेट कनेक्टिव्टी आली, आणि मग तुम नाई, 2004 साली जे मेल आले, एप्रिल मदे, फेबरोरी महिनात, फेस्बूक आले, हिस अगे सूशल मेडिया चे आणि एकमेकांचा संपरकाची जी साधनेत, ती तंतरत नानाने काल परवाच आपने हातात दिलीलेत, पन काल परवाच हातात आलीली ही साधन, त्या साधनान व आपना यह उड़ा मोठा कब्जा गेत लेला है कि आपनी उड़क त्या साधनान छिवाए आता रहलेली नाहीं, आर्षा, मेडिया मंजे काये माध्यम ना, एक प्रकार चा आर्षा, आर्षा चा काम, चेहरा जसा है, तस दाख़ण असत, जो काय असल तो, सुन्दर असल तो सुन्दर कुरूप असल तो, कुरूप, और सोशल मेडिया, जरी तो मीडिया असला, तो तो आर्षा निश्चित नाहीं, तो माध्यम निश्चित नाहीं, तु मि कोण आहात, तुमची काय ओभक आहे, हे काही प्रमाणा ठरवनाच, प्रभावीत करनाच, व्यांखित नाम ते माध्यम देखिल कराला लागलेल थया मोले मी शाशिसोन नेमका कसा आहे यह माझ्या जवलचा लोकानना महित अस्त पन माझी जी सोशल प्रोफाइले त्या प्रोफाइल वरून जगाला शाशिसोन नावाचा मान्साची प्रतिमा ठळकरद पने जात अस्ते आणि बराज जा त्या प्रतिमेला घ्याउन जगातली सर्व मांच त्या वेक्तिच माप काड़ातास्ते। कि हा माणू नेमका कसा है। सोशल मीडियानी हे बरिवर्तन निश्चित पने घड़ाव लेले। काई चांगला घुष्ट है याथ काई वाईट घुष्ट है त्या बरिवर्त आले लेज़ेत। माले एक घुष्ट वाट्टे है। कि तंत्रतन हे निश्चित अच निउट्रल नसत। ब्हाण्डवल चाहिएच विकासा चा गर्जय पोटी तया गर्जय चा टप्या मदे ओघाने आले ली गोश्ट है। तें चा हीत्यसं सम्वंद्द राखने साथे हैं से तंथर दूदरी शस्त रजी तेंडे तक हैं रॉर्ड चीहिए цо डुश्ट अगले असहली तर मोटा मोटा ऐसे धर दर्यमें से छोरी। अगलें तश्नकर उनेले। थामने तंत्रधनाना दोश्देन या बाजोचा मी नही या मताचा मी नही चöhँ कोर्ड za जाएं तंत्रधनानाने आले खीके ये तरेन सोचल कल सिर्धने आवाची गोस्ट थी तुमी आमी निर्मान केलेले ऐ जाला कोट अनकोट मोबाईल आने आपन पीसी आने हैंड हेल्ट जेका इंस्ट्रूमेंट सेथ वर्चौल रेलिटी चे त्याच्या आधारने जे वापर तो त्याला मी मन्त है आनी सोशल मेडिया चा यवडा मरेदेत आर्था पन नसला पाई जे याही मी मताचा है सोशल मतला सोशल हाँ फारस व्यापक गोश्ट है तेमले आपना सु मनुया कि तंत्र द्याना ने थरव लेला जो सोशल मेडिया आहे व्याखित के लेला जो सोशल मेडिया आहे तो काई आपन निर्मान के लेला नाही है तो त्यानी केला है का केला है करन माहिती हेज आत्ता चा वर्तमान भांडवल शाय चा विकासा मदल मुख्य भांडवल जालेला है भांडवल हे आता चलन यवडा पुरता मर्यादित ने चलना चा पल्याड जाउन माहिती इन्फोर्मेशन ही भांडवल जालेला है इन्फोर्मेशन इस कैपिटल आणि हे भांडवल गोला करनेचा साधन तुम्चा सोशल मेडिया है फेस्बुक वर तुम्ही लिलेला प्रत्तेक शब्द हा त्या भांडवलाची निर्मिती करत असतो माज़ सोशल प्रोफाइल माज़े वीचार हे जगातल्या मार्केट मदे खपत असता त्याचा एक वेड़ा आर्थिक वेवार घड़त असतो मनुन सोशल मेडिया मदले जे प्लाटफॉर्मस आये त्या प्लाटफॉर्मस वर ती मक्तेदारी है तुम्ही चंबर कंपने मुझ दॉन दाखवाल सोशल मेडिया चा संदरबा मदे पन ठरावी कंपनेंचिस मक्तेदारी जालेली जे आकड़े तुम्ही आत्ता माणलेले ल क्टान ची स्वताची काही गुंतनुक ना अपद सभग्वास करें लिंग के क्यों एक मसमाजिक्त प्रह्शना सभग्वास कैंको मार्केट आड धिय separate सबुल अगया पठीता से इसे आद और ह vive अ लगेत किला अधुर्श्षे़ पुरणारा माईती नृमाण करनारा आजो कामगार आहे तो बिन प्रिछारी, अत्यनत हुषी आसा जो कामगार आए, तो आज़सा तरूड , तो अत्या आत्य ने फूरुसतिने ही सगल्य भाणुअल नूर्मां करता अश्तो, तो लिूण देता अश्तो, wahrbt vom just आप आपले पद्धेतेने करता सतते वाईरल जिह होतो श॑ल ऌना वायरल वाईरस असते हैं रिपदाशेस पत्फ जिवाईरल होता सती ते हमेरी मदेः असावलागना आनल ते हमेरी होड़ सवाइशाै तेहला हवड़ेलाद दे लागना वाइरस असो आप अपने पस्रम्ण consists त्यों वाइरल गोश्टी मोदे थोड़सा जर तुमाला कायम मिलालो तो तेला हवा देनाचा काम फ्लाटफॉर्म करतास ता ता अनि मख तुमाला वाइरल स्टोरीज तुम्छा फोड़यात येत तास ता आनि तुमी पन तचा आओती बोती नाचा तसता है गड़ता है त्यामने पुर्वी दंगल करना साथी फिजीकली प्रत्यक्षा मदे एखादी कुरुतिक करावी लागत होती एखादी गाय मना आनकी काई मना नेका मंदिर मना पुतला मना चपलेचा हार मना आसा काई तरी हालचल निर्माण हून जैसे पाजी तसी दंगल घड़तोती आता प्रत्यक्षा मदे काही ही न करता तुम्चे लेलेले शब्द आनि तुमी आउट ओफ कॉंटेक्स्ट वापर लेले प्रतिमा या पुरे शास्ता प्रत्यक्षा जिव वाच्वना साथी आनि प्रत्यक्षा आधर साथ भागाये तक प्रक्रिय आधि आनि जह साधरन ता चाहिशी चा आलिकड़े पल्लीकड़ेची लोक अधि ती आ प्रक्रिय में घड़त गेली ली व्यकती है थी मैं जै मी कॉलेज में आस ता ना हमाला कॉंपुनीटर साइंस पेपर होता आमी वर्षेवर कॉंपेटर भग इदलास ने त्यावला 486 होतो हाथ आंसर शीर्ट्स वर्थी कॉंपेटर साइंस आमी शिकलो में तो काल एकोणिशे एक्ट्याणो ब्याणो चा आज 2017 कि लहान मुल सुधा तुमचा मोबैल वाप परता है आशा स्थिती यवडा कमी वळामदे यवडा व्यापक पातली वर्था घडले लाए यातना होते है काए तो दोन प्रकार्चा गोष्टी घरताना माला दिशता है एक माहिती नावाची गोष्ट ही आता दापता येत नाई है कुठलाई प्रकार्ची माहिती तुम्ही जास्तका दाबून ठेवू शकत नाई है सत्तेत बश्णरन साथी भयंकर अड़जनीचा धालेले कि कुठलीच माहिती सरकार दरबारी असेल कॉर्परेट्स जगत आतल आतल्या गोचास्तिल आगदी तथा कती धशतवादी कारवयन बद्दल असेल त्या महिती तुम्हाला एका मर्यादय चा पुडे दाबून ठेवता येत नाहीं ती महिती वर येतेस येते आन ती महिती सरोधूर पसर्तेश-पसर्ते आनि समाज मानातन त्याची एक प्रति पुर ठन घळताने दिस्थे का तो माला नए वाटतजिए अ. महाहिती अ이stä्या मुठ्धा प्रचंट प्रमाणा आधर से और matter के माजा मेंदु त्या महाहिती ला पत्चू उँनаки आए थैयां आःगे करणया मदे अक्षम ठरतो है कान महाईती आधरन्याचा जो जुवेगे तो भयंग करे आणि मंग भणून परवाचे दुशी जर एकादी वाइरल्स आलेली घठना आसेल ती आच्छा तारखेला माला आठोत सुद्दाने कान आच्छा तारखेला तीसरीते गुष्ट घडली आच्छा मदे मी गुंत लेला असतो आणि मी रियाक्ट करता सतो तो तरुडान मदे एक छोटा सेक्षन है जो महाईती जनेरेट करतो है आणि दूसरा एक मोठा सेक्षन है जो त्या महाईती ला प्रतिक्रया देतो है रियाक्ट करतो है कंजूम करतो है आणि मग ताला कंज सब्सक्राइब करता ना संगटना बांदता ना एका प्रश्न वरती आंदोलन करता स्ता ना मला प्रत्यक्षात त्या रस्ते वरती उभर हावा लगते जेंडा यून मना काई यून प्रत्यक्षात मला मार ही खावा लगतो क्यों प्रत्यक्षात मला मार ही द्यावा लगतो आणि त्या आंदोलनाचा जो काई विशासेल त्या विशाचा सोक्षमुक्ष करावा लगतो ये प्रत्यक्षा गड़नारी गोष्ट अस्ते सोशल मेडिया आले नंतर एग गोश्ट गढ़ली लिये कि तुम्ही महय ते टाका तुम्हेश इमोझीज अस्तथ रागाचा हस्याचा करुणेचा अंठ्यास्तथ ते दना दन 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 यतत ते जे आलेले अंठ्यास्त ते आंठ्यांचे पाई मात्र ते रस्थय परणत पो आणि जापन आंदोलानान मदे कि सोशल मेडिया चा माध्य मातूल मोबिलाइज जाले आणि ते रस्त्यावरेताना दिसलेले आहेत ता त्याचा मदे थरून प्लान करून काई गोश्टी घडून आणला गेलेलेत ते लोकांचा उच्पूर्दाशा प्रतिक्रेतना आलेले जास्थ दिसत नएत मगो ते का है जोशल मेडिया जरी हा सोशल असला तरी तो व्यक्तिचा व्यक्तिचा हातातला अत्यांत आत्मकेंद्री है काल परंत एक आद या नवख्या कवी ने एक आदी कवी ता रचली क्यों गजली तर ती मापाद बसते की ने त्या पट्टित बसते की ने आशे सांगनारे जेश्ट जे अस्तील त्यांचा सलला आएकला जाइचा क्यों तनी धमकावल तेहे भूजाईचे आता माला जेवाट तमीती लितों ना आणी तुम ही मल आड़ूने शकत त्या तुम्हसे जे मापधंड ते मापधंड तुटलेत आता ये मापधंड तुटले एक आरथे चांगले करणा अभियोकति कुछल्या प्रकारे करता एते आशे अनि ताचा एक नकारात बाजु आश यहां घुसलनी तून नवे नवे साहित्य प्रकार जनमाला यहू शकतात। कि सोशलमीडिया मदे वेडव आखड़ जसई अभिवयक्त होना रे तरुना हेत। त्या तरुदाँ च त्या साइत्याला, जर त्या च नीट निरिक्षण व participar करते जिंत yagt तो शुत्र च पात्रल सा प्रोदायकों अरशलेले साइत्यास व्यादलाशत अम्हेक लिजा चाल लगें अंपन थोड़ी वाड़ भगए यहला नाकारऊया नोको, थोड़ी वाड़ भगए है। माला शफी यहांची गजल क्यों कवीता ही वाटसप चा मादने मानतुन पहले दा कर ले ना? आज मेरी आयकला, आत्या है आयकला है। माला शफी माहित नसते, पड़ोट्स हमाला पहले सोशेल मेडियाचा नावाखाली मायतीचा बंबाडमेंट भयंकर व्यक्तिकेंद्रित करून टकलेले तुमचा मायती प्रसरणाचा साधनांचा मायतीचा देवान घेवानाचा साधनांचा आकार तंतर नां छोटो-छोटो करत चाले आन त्या चोटा-चोटा साहित्या मधून मजे इंस्ट्रूमेंट्स मधून महायतीची जी बंबाडमेंट ती प्रचंड व्यापक है आन यवडा प्रचंड व्यापक महायतीचा बंबाडमेंट मदे त्या महायतीला प्रोसेस करू ध्याना मदे परिवर्थित करना कि आपला स्वता चा मत अनि स्वता चा मन घड़वन या बाप्तित मात्रते संकुचित होत चाले औंकुचन पावते इथ आंतरवरोद ऐ आंतरवरोड इथ फसली रेत अन् त्याम ले वेगा प्रकार्च तुटले चाले पनाले ले तो खर जग आनि मैं वास्तव जग आनि वर मुल्याचा लहांगयाचा जिऊ गेई परंत जातत आतो जिऊ घेतो कोड तो स्वतात वड़ी मारतो ना पन्ना सावेद उशी हे जे तुटलेपन इते तुटलेपन सोशेल मेडियाचा या आत्मकेंद्री सोरूपाने सुध्धा वाडिस लागता ना अप्याला दिस्त है त्यामे ताचा या नकार आत्मक पक्षापन नजर अंधास करू शकतने त्यागर लक्षे दिलस पाईजे या तुटलेपन और ती उपाई प्रत्यक्ष जगात ले प्रत्यक्ष वास्तवात ले समाजा मदे जे अंतर विरोधायत त्या अंतर विरोधान मदे आप्याला उबराहिल तरस या तुटलेपन आतना आपन बाहर पड़ू शकतो आन्य था वर्चुल रियालिटी मदे वर्चुल सुक सुगद्याचा नादात आपन फ्रस्टेट होन डिप्रेशन मदे जान आणी साइकीक होन या पक्षव वेगा काई घडू शकत नाही तेवा मी रस्तयवर्चा मानूसे रस्तयवर्चा चलवएतला मानूसे मी तुम्हा आतो बूत्य नेला थ सब्सकान था तो और प्रेशन मदे जंटावर्च निवर्चाम काल सुगाद फ्रस्ता या अवव्हान अरूसे ते प्रतिपलीब ते प्रतिभिंबित भाव यवडे एक आपेक्षा व्यक्ता करतो आणि मी इथा थामतो धन्यवाद धन्यवाद सेशी सर आपने महत्वाचा मुद्धा मांडला है साहिती सम्मेनला ग्रह दरून की आच्चा तरून सोशल मीडिया तून वेक्त होतो है अभिवक्त होतो है अपले लेक टाकतो है तर तेचा तून नवे साहितिक निर्मान होतील असा तेना वार्तेतर है खर है और याज द्रिष्टेन आपन पॉजिटिव जेला मनतो है आपन सोशल मीडिया चाशे फायदे नुकसान है तना पॉजिटिव होन आपन घिवया की तरून चांगला महिती टाकेल साहितिक तैयार होतील आनि ते मुस्लिम मराटी साहित जोडले जातील आनि अध्यक्षान चा प